मिशन राजस्थान पर कांग्रेस जनता को लुभाने में जुटे सीएम गहलोत, आज उदयपुर में करेंगे जनसभा को संबोधित। मध्य प्रदेश में बीजेपी को जोरदार झटका, शिवपुरी में ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थक ने छोड़ी बीजेपी, आज कांग्रेस में होंगे शामिल। छह दिन के दौरे पर भारत लौटे पीएम मोदी। पीएम मोदी का पालम एयरपोर्ट पर बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा और दिल्ली के सांसदों ने किया स्वागत। अखिलेश यादव ने कसी कमर, सपा चीफ अखिलेश यादव आजमगढ़ लोकसभा को लेकर आज करेंगे समीक्षा बैठक। यूपी में पैर जमाने की कोशिश में आम आदमी पार्टी, आज से एक जुलाई तक यूपी में बिजली खोजो अभियान चलाएगी आप, दो जुलाई को निकालेगी लालटेन जुलूस। जेपी नड्डा आज भोपाल में सेवा, सुशासन और गरीब कल्याण की योजनाओं पर आधारित प्रदर्शनी का करेंगे शुभारंभ। आज जम्मू आएंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, रक्षा सम्मेलन में होंगे शामिल, बीजेपी नेताओं से भी करेंगे मुलाकात। ओडिशा के गंजम में भीषण बस दुर्घटना में दस लोगों की गई जान, आठ घायल, सीएम ने किया मुआवजे का ऐलान। कश्मीर घाटी में छह जगहों पर एनआईए की छापेमारी, आतंकी से जुड़े मामलों में की गई कार्रवाई। बारिश से भारी नुकसान, उफान पर नदियां, कुल्लू में आठ गाड़ियां बही, दो जिलों में चार की गई जान। राष्ट्रपति जो बाइडेन का ट्वीट, अमेरिका और भारत में पहले से ज्यादा मजबूत हुई दोस्ती। बाइडेन के ट्वीट पर पीएम मोदी का जवाब, भारत अमेरिका की दोस्ती वैश्विक भलाई को देगी ताकत। केन्या में दो गांवों में सशस्त्र हमलावरों ने किया अटैक, पांच लोगों की गई जान। रूस के घटनाक्रम पर बाइडेन ने की जेलेंस्की से मुलाकात, अमेरिका ने की पुष्टि। सीरिया के इदलिब में रूसी हवाई हमले में नौ लोगों की गई जान, दर्जनों घायल। शेयर बाजार में सुस्त शुरुआत, सेंसेक्स तिरसठ हजार के पार, निफ्टी में चौंतीस अंकों की बढ़त। दिल्ली के लोगों को बड़ा झटका, दस फीसदी तक बढ़े बिजली के दाम। प्रतिस्पर्धा सूचकांक में गिरी भारत की रैंकिंग, आर्थिक प्रदर्शन भी रहा कमजोर। उच्च पेंशन पर हर महीने मिलने वाली राशि पर भरना होगा कर, ई पी एफ ओ की इस योजना के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि आज। कंपनियों ने जारी किए पेट्रोल डीजल के दाम, दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल छियानवे रुपये बहत्तर पैसे प्रति लीटर, जबकि डीजल नवासी रुपये बासठ पैसे प्रति लीटर।